Exercise 2.13 question number two. Ramzan के पास थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ हैं। यदि रमज़ान और रहीम के धन का अनुपात सेवन रेशो एट है तो रहीम का धन ज्ञात कीजिए। हमें क्या दिया गया? रमज़ान के पास जो है कुल धन कितना है? थर्टी फाइव हंड्रेड है और उन दोनों के जो है रमज़ान और रहीम के धन का अनुपात दिया गया सेवन रेशो एट। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है? रहीम का धन, रहीम के पास कितना धन है। तो सॉल्यूशन देखते हैं। रमज़ान के पास धन, ये हमें दिया गया है थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़। रमज़ान और रहीम के धन का अनुपात सेवन रेशो एट। अनुपातिक कुल धन seven plus eight is equal to fifteen. माना कुल धन, कुल धन हम मान लेते हैं कितना है, एक्स हमें नहीं दिया गया है तो हम मान लेंगे एक्स। रमजान के according to question, according to question Ramzan के पास धन, रमजान के पास कितना धन है, थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे इसमें, जो भी आपके रेशियो वाले क्वेश्चंस होते हैं, जब भी हमें इसमें से कुछ फाइंड आउट करना तो हम क्या लेंगे, रमजान के पास धन फाइंड आउट करना तो रमजान का जो हमें रेशियो दिया गया दैट इज़ सेवन, ओके। और उसके अपॉन में ऑलवेज हम क्या ले लेंगे, टोटल नंबर को ले लेते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन अपॉन फिफ्टीन और कुल धन को उसमें क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, मल्टीप्लाई बाय एक्स मीन्स कुल धन इज इक्वल टू, और जो रमजान का जो धन है वो हमारे पास है थर्टी फाइव हंड्रेड, तो इसको इक्वल ले लेंगे थर्टी फाइव हंड्रेड के। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, सेवन मल्टीप्लाई एक्स कितना हो जाएगा, seven x as it is here, और फिफ्टीन इक्वल से इधर आएगा तो ये क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये ऊपर आ जाएगा, ओके। यहाँ पे डिवीजन में है तो इक्वल से यहाँ आएगा तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा thirty five hundred multiply by fifteen, तो ये हो जाएगा x is equal to thirty five hundred multiply by fifteen और सेवन एक्स यहाँ मल्टीप्लिकेशन में तो यहाँ आके इक्वल से इधर तो डिवाइड हो जाएगा, सेवन से कैंसिल करेंगे, सेवन फाइव ज़ा thirty five, two zeros as it is, okay. तो फाइव हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई फिफ्टीन ये आ जाएगा seventy five hundred. So value of x, x is equal to कितना आ गया हमारे पास सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ओके। तो एक्स हमारे पास मीन्स एक्स हमारे पास यहाँ टोटल धन कितना आ गया सेवेंटी फाइव हंड्रेड, क्योंकि एक्स हमने क्या लिया था, कुल धन लिया था। अब हम फाइंड आउट करेंगे रहीम के पास धन, ओके। सेम वे में रहीम के पास धन, जो रहीम का जो रेशियो हमें दिया गया है क्वेश्चन में दैट इज़ एट, कितना दिया गया है एट, तो ये आ जाएगा एट अपॉन फिफ्टीन। हमारे पास जो टोटल था, जो सेवन प्लस एट जो हमने किया था दैट इज़ फिफ्टीन, तो टोटल नंबर अपॉन में and multiply by x, total number जो कुल धन होता है उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं एंड एक्स की वैल्यू हम फाइंड आउट कर चुके हैं दैट इज़ सेवेंटी फाइव हंड्रेड, तो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे eight upon fifteen multiply by seventy five hundred, x की जगह वैल्यू पुट कर दी और ये कैंसिल हो जाएगा फाइव से फिफ्टी, सॉरी फिफ्टीन से फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, two zero that is as it is, तो ये आ जाएगा eight multiply by five hundred is equal to four thousand rupees, okay. तो रहीम के पास कितना धन था, four thousand rupees here answer.
Now question number three, ग्यारह सौ अड़तालीस रुपये जोसेफ और इब्राहिम में पाँच अनुपात नौ के अनुपात में बांटिए। हमें क्या दिया गया है, यहाँ पे अमाउंट दिया गया है हमें one one four eight rupees दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, ये जोसेफ और इब्राहिम का हमें जो है रुपीज़ दिया गया, उनके पास इतने रुपए है और उसका हमें क्या दिया गया है, रेशियो दिया गया है, ठीक है। तो इसको हमें फाइव रेशियो नौ के अनुपात में बांटना है। सॉल्यूशन देखते हैं। जोसेफ और इब्राहिम के धन का अनुपात कितना दिया गया है हमें, फाइव रेशियो नाइन। कुल धन, कुल धन कितना दिया गया है हमें, one thousand one hundred forty eight rupees. और अनुपाती भागों का योग जो हमें रेशियो दिया गया है फाइव रेशियो नाइन, उसका टोटल कर लेंगे, फाइव प्लस नाइन फोर्टीन आ जाएगा। अब जोसेफ का भाग, ओके, तो सेम वे में हम कैसे करेंगे, जितने भी क्वेश्चन रेशियो से रिगार्डिंग उसमें हम क्या करते हैं, जिसका हमें फाइंड आउट करना है फाइव दिया गया रेशियो तो फाइव लेंगे, अपॉन में हम लेते हैं टोटल जो उनको हमें ऐड करके हमारे पास जो आया दैट इज़ फोर्टीन, और मल्टीप्लाई कर देंगे जो हमें अमाउंट दिया गया है टोटल अमाउंट वो है one one four eight, okay. तो ये आ जाएगा five upon fourteen multiply by one one four eight. Cancel करेंगे इसको यहाँ पे टू से, टू सेवन ज़ा फोर्टीन हो गया एंड फाइव टू ज़ा टेन here, one left रह रहा है, सेवन टू ज़ा फोर्टीन एंड फोर टू ज़ा एट। अगेन सेवन से कैंसिल करेंगे, सेवन एट ज़ा fifty six, one left here fourteen, तो ये हो जाएगा सेवन टू ज़ा फोर्टीन। यहाँ पे five and eighty two, five multiply by eighty two, ये आ जाएगा फोर हंड्रेड टेन रुपीज़, ओके। तो ये किसका भाग आ गया, जोसेफ का भाग आया कितना, चार सौ दस रुपये। अब हम फाइंड आउट करेंगे इब्राहिम का भाग। तो इब्राहिम का भाग, इब्राहिम का जो हमें रेशियो दिया गया है कितना दिया गया है, दैट इज़ नाइन, और टोटल जब आया था हमारे पास रेशियो का टोटल करके five plus nine that is fourteen, तो ये आ जाएगा nine upon fourteen multiply by one one four eight. Same way में इसको भी हम यहाँ पे टू से कटिंग करेंगे, टू से सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेम वे में यहाँ पे फाइव सेवन फोर आ जाएगा इसकी तरह, यहाँ पे सेम वे में फाइव सेवन फोर, यहाँ पे एटी टू हमारे पास सेवन से अगेन कैंसिल करेंगे तो ये एटी टू आ जाएगा and then nine multiply by eighty two ये आ जाएगा seven hundred thirty two rupees, okay. तो हमारे पास कितना अमाउंट आ रहा है, जोसेफ का भाग आ रहा है चार सौ दस रुपये एंड जो इब्राहिम है, इब्राहिम का भाग आ रहा है हमारे पास seven hundred thirty eight rupees answer है।